गाइज हम किसी को पेमेंट करते हैं तो पेमेंट करने में अलग-अलग मोर यूज करते हैं किसी को कैश पैसे देते हैं तो किसी को बैंक में ट्रांसफर कर देते हैं तो किसी को चैक से पैसे देते हैं अगर आप भी इन में से हो चैक से पेमेंट करते हो किसी को भी तो आपको तब आपको सारी चीजे समझ में आने वाली है कि मैं इस वीडियो में basically किस टॉपिक के वारे में बात कर रहा हूं क्या चीज आपको बताने वाला है जिक कर वाला है कि उविक वाङएच में आने खु Export harbor शिगैकgamच में आपको रहा हूँ सिग्यान आपको पाधक के वाली हुईपिक को तो आपको दिखा कि चल रहा है मार्केट में एक पैन आ चुका है जो बेशिकली एक एरेजर बूल सकते हो जो आप पैन से लिखोंगे चेकर चेक के उपर उसको रहा सकता है तो बॉस आपको क्या करना है next time जब भी किसी को payment करते हो जब भी किसी को payment करते हो ना तो जो भी लिखते हो amount वाला section हुआ या उपर जार पर मतलब words में लिखते हो जो भी section हुआ वहां पर आपको tape भी लगा देनी है और check को fill करते समय में क्या क्या साफदानिया आपको रखनी चाहिए अगर वो साफदानिया नहीं रखते हो तो आपको चैट बाउंस हो सकता है आपको पैलेंटी देनी पड़ सकते हैं इसके बारे मैंने एक specific वीडियो बना रहा है उसका link मैंने नीचे description box में प्रोवाइड करा रहा है आप चाह बने माइड़